नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज जो देखने वाले हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपना रहने वाला है, ठीक है, जो रहने वाला है भी भक्ति आंदोलन से, ठीक है। जो भक्ति आंदोलन का फर्स्ट क्वेश्चन में देख लिया था, आज जो देखने वाले हैं वो सेकंड क्वेश्चन हो जाएगा अपना, ठीक है। और ये किसका है, BA 2nd Semester वालों के लिए हिस्ट्री का लेक्चर नंबर रहने वाला है 32, ठीक है। इससे पहले 31 लेक्चर आपको मैंने प्रोवाइड कर रखे हैं, अगर नहीं देखें तो बिल्कुल देख लेना, ठीक है। आज हम बढ़ने वाले हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ये भक्ति आंदोलन का एक प्रकार से कह सकते हैं, ठीक है। भक्ति आंदोलन का सेकंड क्वेश्चन देखने को यहाँ पर आपको मिल सकता है। यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, तीन प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, देख सकते हो आप। कबीर हिंदू मुस्लिम एकता के समर्थक थे, इसकी विवेचना कीजिएगा। एक क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा गया है और इस प्रकार से भी देखने को मिला है, हिंदू मुस्लिम एकता स्थापित करने की दिशा में संत कबीर के योगदान की विवेचना कीजिए। या इस प्रकार से भी क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि संत कबीर के सामाजिक एवं धार्मिक सुधारों का वर्णन कीजिए। तो तीन प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिला है। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर, अब यहां पर देखेंगे हम उत्तर की ओर, ठीक है। उत्तर की ओर बढ़ेंगे तो उत्तर से पहले हम क्या बनाते हैं, उत्तर डालते हैं। उसके बाद क्या बनाते हैं, एक बॉक्स बनाते हैं। ये क्या बनाते हैं, बॉक्स बनाते हैं, जिसमें भक्ति आंदोलन कब स्टार्ट हुआ था इसके बारे में, ठीक है। भक्ति काल लिख देना, पहले क्या लिखना, भक्ति काल, भक्ति काल, क्योंकि भक्ति आंदोलन की यहां पर बात हुई तो भक्ति काल कब से कब तक रहा है, क्योंकि 1000 से 1350 तक क्या रहा है, प्राचीन काल। और उसके बाद में जो आता है भक्ति काल, उसके बाद 1350 से लेकर 1650 तक, है ना। 1350 से लेकर क्या, 1350 से लेकर 1650 तक क्या आता है अपना भक्ति काल। उसके बाद आ जाएगा अपना कौन सा, आ, रीति काल आ जाता है, ठीक है, कि 1650 से लेकर 1850 तक। फिर आता है आधुनिक काल 1850 से लेकर 1850 से लेकर अब तक, ठीक है, क्योंकि उसमें आपको नई कविता बाकी देखने को बाकी मिल जाते हैं। तो भक्ति काल डालेंगे 1350 से लेकर 1650, उसके बाद डालेंगे भक्ति काल में कबीर, ठीक, कबीर का जन्म कहाँ हुआ था, तो आपको पता है वाराणसी में हुआ था, ठीक है। वाराणसी में एक विधवा के यहाँ पर हुआ था, वह कहाँ पर, लहरतारा तालाब के पास में इन्हें छोड़ गई थी और वहां से नीरू और नीमा उठाकर ले आए थे। तो इस प्रकार सब कुछ लिखना है आपके लिए, ठीक है। इनका जैसे कह सकते हैं ये कैसे एक अनाथ थे, ठीक है, और इनको कौन उठा के लेके आया था, नीरू और नीमा। इनके यहाँ पर पले थे कौन थे, जुलाहा थे। तो इस प्रकार से सब कुछ आपको इस बॉक्स में ही लिख देना है, ठीक है, शॉर्ट में, जो कि एग्जामिनर सिर्फ इस बॉक्स को पढ़े, आपकी थ्योरी वाइज पढ़ने की जरूरत उसे ना पड़े और अच्छे नंबर आपको मिल सके, ठीक है। तो बढ़ते हैं, तो बात करते हैं, उसके बाद हम थ्योरी नीचे लिखना स्टार्ट करेंगे बॉक्स के नीचे। तो कबीर हिंदू मुस्लिम एकता के प्रबल समर्थक थे। उन्होंने हिंदू मुसलमानों को अमूल्य शिक्षा प्रदान की। उन्होंने अपने उपदेशों में सांप्रदायिक एकता पर बड़ा बल दिया कि हिंदू और मुस्लिम एकता पर बात हो रही है यहां पर। इन्होंने देखा कि हिंदू मुसलमान आपस में लड़ रहे थे, साथ ही वे अपने ही संप्रदाय में भी छोटे बड़े के नाम से आपस में लड़ रहे थे, जैसे कि कोई नीची जाति का कोई ऊंची जाति का, इस प्रकार से भी ये लड़ रहे थे। उन्होंने कहा ईश्वर और अल्लाह दोनों एक हैं, राम और रहीम में कोई भेद नहीं है। कबीर का निर्गुण ब्रह्म हिंदुओं के ईश्वर और मुसलमानों की सर्वशक्ति अल्लाह का प्रतीक है, ये इन्होंने कहा था, ठीक है। नीचे नहीं दिख रहा है, इसके बाद में कोई बात नहीं, ऊपर कर देंगे अभी। तो बात करते हैं यहां पर निर्गुण, ये क्या थे? निर्गुण भक्ति धारा के थे। दो भागों में डिवाइड हुआ था। रामानंद, इनके जो गुरु हो जाते हैं वो कौन हो जाते हैं? कबीर के गुरु। कबीर के गुरु की बात करें तो वह हो जाते हैं रामानंद। कौन? रामानंद। और रामानंद कहाँ गए थे? उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का क्या करने गए थे? प्रसार करने गए थे, प्रचार करने गए थे, ठीक है। फिर जो, जो रामानंद हैं इनके द्वारा जो भक्ति है, भक्ति, भक्ति काल है, भक्ति आंदोलन है, वो दो भागों में डिवाइड होता है, मतलब दो तरीका से डिवाइड करते हैं ये रामानंद। एक तो होते हैं कौन? सगुण भक्ति धारा के, ठीक है, एक कौन आते हैं? सगुण भक्ति धारा के, और एक हो जाते हैं निर्गुण भक्ति धारा के। कौन? एक हो जाते हैं अपने निर्गुण भक्ति धारा के, ये रहा यहां पर होगा, ठीक है, निर्गुण भक्ति धारा के एक हो जाते हैं। सगुण भक्ति धारा के जो होते हैं ये क्या करते हैं? पुनर्जन्म, पुनर्जन्म पर, पुनर्जन्म पर, पुनर्जन्म पर विश्वास करते हैं, ठीक है। पुनर्जन्म पर कौन करते हैं? जो सगुण भक्ति धारा के हो जाते हैं वो किस पर? पुनर्जन्म पर विश्वास करते हैं। और जो निर्गुण भक्ति धारा के होते हैं ये क्या करते हैं? ये मतलब कह सकते हैं ईश्वर का निराकार पर विश्वास करते हैं, ठीक है, ईश्वर के, ईश्वर के निराकार, ईश्वर के निरापा, सॉरी, सगुण और निर्गुण, सगुण भक्ति धारा थी और एक निर्गुण, हाँ, ईश्वर के निराकार पर ये विश्वास करते हैं, एक प्रकार से ये हो जाते हैं, ठीक है। सगुण भक्ति धारा में जैसे कि राम के हो जाते हैं, रैदास हो जाते हैं, सॉरी राम के कौन आते हैं? नाभादास हो जाते हैं, तुलसीदास हो जाते हैं, और बाकी आपके ये और सगुण भक्ति धारा भी दो भागों में डिवाइड हुई थी, आगे आप देख लोगे, ठीक है। अब बात करते हैं आगे की ओर, जिसमें आप एक तो हो जाते हैं कृष्ण भक्ति धारा के, एक राम भक्ति धारा में दो भागों में डिवाइड हो गई थी पुनर्जन्म में, जो सगुण भक्ति धारा थी, निर्गुण में ये आ जाते हैं, ठीक, कबीर जी। तो बात करते हैं आगे की ओर। हाँ, कबीर का निर्गुण ब्रह्म हिंदुओं के ईश्वर और मुसलमान के सर्वशक्ति अल्लाह का प्रतीक हैं। इस प्रकार विचारधारा से हिंदू और मुसलमान एक दूसरे के करीब आ गए। अब बात करते हैं, यहां पर हेडिंग डालेंगे कौन सी, हिंदू और मुसलमानों की आलोचना करते हुए यहां पर कबीरदास जी देखेंगे। तो बात करते हैं सल्तनत काल जो बारह सौ सोलह, बारह सौ छह से लेकर कब, बारह, पंद्रह सौ छब्बीस, बारह सौ छह से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस में मुसलमान शासक होने के कारण वे अपने धर्म को सर्वश्रेष्ठ समझते थे और हिंदुओं को काफिर समझते थे।
दूसरी तरफ हिंदू अपने धर्म को सर्वश्रेष्ठ समझते थे और मुसलमानों को मलेच्छ और यवन पुकारते थे, ठीक है। ये क्या करते थे? मलेच्छ और यवन पुकारते थे। कबीर ने एक सच्चे समाज सुधार की भांति हालात का जायजा लिया और साफ तौर पर कहा कि ईश्वर को प्राप्त करने का एकमात्र उपाय मन की पवित्रता है। उन्होंने एक दोहा भी यहां पर दिया जो हो जाता है, माला फेरित जुग गया, गया ना मन का फेर, कर का मन का डार दे, मन का आ, मन का मन का फेर, ठीक है। मन और का, मन का मन का फेर, ठीक है, ये अलग अलग है, ध्यान से देखना। तो बात करते हैं इसका अर्थ क्या है, माला फेरत जुग गया, ठीक है, जुग गया। तो बात करते हैं माला फेरत जुग गया। जो गुरु लोग होते हैं वो माला इस प्रकार से फेरते रहते हैं ना हाथों में, तो इस प्रकार से वही बात कही जा रही है यहाँ पर कि माला फेरत जुग गया, वो जुग गया, ठीक है, गया ना मन का फेर, मतलब घुमा तो रहे हैं, जो मन में जो विचार चल रहे हैं उनको शुद्ध नहीं किया है, ठीक है, जो कह सकते हैं एक प्रकार से आलोचनात्मक, एक दूसरे के आलोचनात्मक जो मन में व्यवहार चल रहे हैं उनको नहीं फेरा है, मगर माला तो फेर रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कर का मन का डार दे, जो तेरे हाथों में माला है उसे फेंक दे, और मन का मन का फेर, मतलब जो मन के तेरे अंदर जो विचार हैं उनको त्याग दे। तो यहां पर हो जाता है, और यहां पर एक मन का का अर्थ माला है और एक मन का का अर्थ है आ, कह सकते हैं कि बुरे विचार, ठीक है। तो यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा यमक अलंकार। कौन सा? अगर अलंकार यहां पर पूछ ले तो कौन सा हो जाएगा? यमक अलंकार यहां पर हो जाता है। बात करते हैं आगे की। यहां देखा है कबीर ने हिंदू मुसलमानों के ब्रहा आडंबरों का विरोध किया। कबीरदास ने मूर्ति पूजा का खंडन किया। मूर्ति पूजा को उन्होंने निरर्थक सारहीन कर्मकांड माना। व्यंग करते हुए कबीरदास ने लिखा है, क्या लिखा है? लिखा है पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़। जब पाहन पूजे, जब पहरों को पूजते हैं, ठीक है, तो क्या मिल रहे हैं? हरि मिल रहे हैं। तो कह रहे हैं तो मैं पूजूं पहाड़। जब पाहन पूजे, पाहन पूजे हरि मिले, मैं पूजूं पहाड़, मतलब पहाड़ पूजता हूं, ठीक है। अब उसके बाद रखा है ताते तो चाकी भली पीस खाए संसार। तो उससे अच्छा है कि चक्की को, चक्की को पूजें, जो चाकी वगैरह होती है ना, जो पहले आटा पीसते थे, वही बात हो रही है यहाँ पर कि उसको पीसें, जिसको चाकी भली पीस खाए संसार, उसको पूजना चाहिए। यहां पर यह बात कही जा रही है। बात करते हैं दुनिया ऐसी बाबरी की पाथर पूजन जाए, घर की चाकी कोई ना पूजे जाको पीसो खाए। ये तो आपको पता ही है इसका अर्थ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
फिर दे रखा है, इसी प्रकार कबीर ने मुसलमानों के आचार, व्यवहार और मान्यताओं का मजाक उड़ाया और उसकी आत्मा की, आत्मा को जागृत करने का पूरा प्रयास किया ताकि वे अपनी कमियों से परिचित हो सकें। कबीर ने हिंदू मुसलमान दोनों को फटकारते हुए कहा है, अरे इन अरे इन दोन रहा ना पाई, हिंदू अपने करे बड़ाई, गागर छुअन ना पाई, वैस्या के पायन तर शोभे, ये देखो हिंदू आई। तो इसका अर्थ क्या है, इसका अर्थ आराम से आप देख ही रहे हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, रुकिएगा थोड़ा सा। हम्म, कहाँ पहुंच गए भाई, रुको, ठीक है, हाँ यहीं तक थे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, यहां तक तुमने देख ही लिया था, ठीक है। इसके बात करते हैं देखो हिंदुआई। फिर बात करते हैं कबीर ने निराकार ब्रह्मा की उपासना पर अधिक बल दिया। उनकी दृष्टि में हिंदू और मुसलमान एक ही मिट्टी के दो पुतले थे। वह अपने संकुचित भेदभाव को यह समझते थे। उन्होंने बताया राम और रहीम एक हैं और ईश्वर के साथ एकाएक हो जाना ही अमृत के प्राप्ति का प्रमुख साधन है। बात करें आगे, इस प्रकार निर्गुण पंथी कबीर ने हिंदू और मुसलमानों के लिए एकता का उपदेश दिया, ठीक है। आगे देखिएगा, बात करते हैं, यहां पर देखने को मिलेगा दोहा एक, बहुत देखे पीर ओलिया पढ़े किताब कुरान, कहे हिंदू मोही राम प्यारा, तेरहु कहे आ, तुरक कहे रहमान, ठीक है, कौन कहे? तुरक कहे रहमान। एक रहमान आपको पता है कवि थे, ठीक है भाई। यहां पर बात हो रही है कि बहुत देखे पीर औलिया, जो पीर होते हैं वगैरह, ठीक है, और गुरु वगैरह होते हैं, इनकी बात कर रहे हैं। बहुत देखे पीर औलिया, पढ़े किताब कुरान, किताब भी पढ़ रखी है, कुरान भी पढ़ रखी है, गीता भी पढ़ रखी है। कहे हिंदू को आ, कहे हिंदू मोही राम प्यारा, हिंदू कह रहा है मुझे राम प्यारा, तुरक कहे आ, रहमान, ठीक है, कहे हिंदू मोहि राम प्यारा, तुरक कहे रहमान, और रहमान भी क्या कह रहे हैं, राम को ही प्यारा यहां पर बता रहे हैं। बात करें हिंदू मुसलमान दोनों की, दोनों ही जाति पाति को मानते थे। कबीर ने जाति पाति का विरोध करते हुए कहा, जाति पाति पूछे नहीं कोई, हरि को भजे सो हरि में होई। मतलब जाति पाति को कोई नहीं पूछता, ठीक है, जाति पाति पूछे नहीं कोई, मतलब कोई भी जाति पाति को नहीं पूछता है, कोई भी भगवान जो है जाति पाति को नहीं पूछता है, कोई भी ईश्वर जाति पाति को नहीं पूछता है। हरि को भजे, जो हरि के भजन में हरि में लीन हो जाता है वही क्या हो जाता है, हरि का हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हिंदू मुसलमानों को परस्पर।
झगड़ते देख उन्होंने दोनों को फटकारा और हिंदू धर्म इस्लाम धर्म में एकता का प्रतिपादन किया। उन्होंने कहा, यहां पर दोहे बहुत महत्वपूर्ण हैं, कुछ लाइन है उसके बाद आपको दोहा लिखने पड़ेंगे। देखा है, हिंदू तुर्क रहा एक है, हिंदू और तुर्क रहा एक है, सतगुरु यह बताई। मतलब हिंदू और मुसलमान की राह क्या है, एक ही है। ये कौन बता गए? सतगुरु रही बताई, सतगुरु ने बता रखा है। कहित कबीर सुनो भाई संतो, राम ना कहूं खुदाई। कबीर कह रहे हैं कि संतो सुनो, शिष्यों सुनो कि ना है कहीं राम और ना है कहीं खुदाई। ठीक है, तो यहां पर इस प्रकार से ना ही राम है और ना ही खुदा है, ये इन्होंने कहा, क्योंकि ये निराकार मानते हैं। क्या? निराकार, निर्गुण भक्ति धारा के हैं, निराकार मानते हैं, मतलब कोई भी आकार नहीं होता ईश्वर का। फिर दे रखा है, कबीर ने कहा मनुष्य के लिए मनुष्यता सबसे बड़ी चीज है और इसके लिए सदाचार आवश्यक है। कबीर मदिरा पान, बेस्या गमन, चोरी आदि को स्पष्ट विरोध करते हुए कहते हैं, सो हिंदू सो मुसलमान, जाका दुरुस्त रहे ईमान, है ना। जो सो हिंदू मतलब क्या हिंदू और क्या मुसलमान, जिसका जाका दुरुस्त रहे ईमान, जिसका ईमान साफ है वो हिंदू और मुसलमान, ठीक है, एक प्रकार से कह सकते हैं। सो हिंदू क्या हिंदू क्या मुसलमान, जिसका ईमान साफ है वो साफ है। फिर बात करते हैं कबीर, कबीर अहिंसा के पक्ष, अहिंसा के पक्षधर थे। अच्छा, कबीर अहिंसा के पक्षधर थे, वे जीव हत्या को पाप समझते थे। कबीर ने अहंकार का भी विरोध किया। कबीर के अनुसार मनुष्य को अपने रूप, संपत्ति, शक्ति आदि का घमंड करना चाहिए, है ना, सही नहीं करना चाहिए, है ना, नहीं करते थे, ये होना चाहिए यहां पर कि वह कबीर के अनुसार, कबीर के अनुसार मनुष्य को, कबीर के अनुसार मनुष्य को अपने रूप, संपत्ति, शक्ति आदि का घमंड नहीं करना चाहिए। डॉक्टर तारा चंद ने लिखा है, क्या लिखा है? कबीर का उद्देश्य एक ऐसे प्रेममय धर्म का प्रचार करना था जो सभी जातियों और संप्रदाय के लोगों को एकता के सूत्र में बांध सके। उन्होंने हिंदू धर्म और इस्लाम धर्म की उन बातों का खंडन किया जिनसे इस उद्देश्य की प्राप्ति में व्यवधान पड़ता था। ठीक है, उनका क्या किया? अखंडन किया, जो कि व्यवधान बीच में पड़ता था। बात करते हैं आगे की ओर, और हमारे हो जाते हैं यहाँ पर निष्कर्ष एक देखने को मिल जाता है। ठीक है, निष्कर्ष क्या निकलता है, इस सब कुछ हमने पढ़ा, पूरा पद्यांश हमने पढ़ लिया, पूरा क्वेश्चन पढ़े, इसका निष्कर्ष क्या निकला ये यहाँ पर लास्ट में दे रखा है कि कबीर अपने युग के महानतम विभूति थे।
बिल्कुल महानतम विभूति कबीर माने जाते हैं। और बात करते हैं हिंदू मुसलमान एकता का, जो प्रयास कबीर ने किया वह अन्य कोई नहीं कर पाया। और ये बात बिल्कुल हिंदी काव्य में बिल्कुल सही दे रखी है, ठीक है। तो बात करते हैं यहां पर हमारा जो आ, कह सकते हैं लॉन्ग क्वेश्चनों का जो आ, हो जाते हैं सारे के सारे यूनिट, जो आठ यूनिट थे, ठीक है, आठों के आठों हमने यहाँ पर कवर कर लिए, ठीक है। तो आपको 32 क्वेश्चन देखना है, अच्छी प्रकार से इन्हें पढ़ लेना, एक बार देख लेना, एक से दो बार सारा के सारा आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और जिस किसी को पेड वगैरह की कोई तैयारी कर रहा है, ठीक है, तो बिल्कुल आपको हमारी साइट पर बिल्कुल फ्री नोट्स आपको मिल जाएंगे, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।